कि पहरा कुछन यहीं है कि रासायनिक अब किरिया किसे करते हैं कि रासायनिक किरिया किसे करते हैं कौन बोलो गया हाद उठा इतना कम जान वागे लोगी याद नहीं कि यह हो तो यह हम वो देते हैं और उसके बाद कोशिश करना है कि सबी लोगे याद हो जाए ठीक है बैठो अच्छे से सुनना गौर से और इसको माइने में ठाले ना उसका जब कोई पदात टेक है जब कोई पदात अकेले हैं यह अन्य पदात से अभी किरिया करके भेन गु करते हैं तो जब कोई पतात अकेले ही तो यहांने को c.a.c.o.3 कि अकेले हैं विलकुल अकेले हैं है सिस्थी अकेले हैं इसको टूटने से क्या करें दोको पदात का निर्वान होगा क्या क्या होगा c.a.o.c.o.c.o.c.o.c.o. पतार है तो जो कोई पतार्थ करने के लिए सतों 們 किरिया करता है你 क्या उन strongest कपने के सोड़ित करने के लिए 2 संधुला करते हैं नॺ उन्य से शूरान करके ही या अंहेज माणाण से विकिलिया करके भिन मुनवाले एकी य बिएक सा अधीक है मैं पदात का निर्वान करता है उसे रसाट्रे पांकर इंब करते एं हैं तो रसाट्रेट कर संकतर हैं तो जब कोई पदात रकेले ही손ًय हों आकले हों घ्राज़ा ने ठीट वालले नें जुक्त लिएक नदी नादाथ करते हैं अब लिया हातों चाहिए तो उस दो एक वह वार सुनलो जब कोई पदात अकेले हैं यहांने पदात साविकिर्या करके भीन उगन वाले हैं क्या क्या है यहां आपक्सिजन के कुई पदात को तरत चलेगा यहां जलने के सखायक होता है ट्रेकड ये जलाने में क्योंता है ये क्याता हूआ कि बिजल न अ कि दोटेंग होगा है तो बाल जते हो इस वांगे शयमक वार वह गरत्यक को करोगे तो उससे बुझ जाएगा तो वहां पर क्या करोगे बालो मिट्टी करोगे उसको बुझाओगे लेकिन नर्माले क्या चीज से मुझता है जल से पानी से मुझता है तो यहां देखो यह दोनों क्या था एक आग जलने वाला एक लगाने वाला एक मुझाने वाला यहां से देखो यह क्या हुआ यह क्या हुआ यह टूटा तो क्या बना चीज एक पदाथ है तो लिए दो पदाथ का बना यह दो पदाथ किया अब आरा क्या एक पदाथ वाला तो जब कोई पदाथ अकेले ही यह आने पदाथ से अविकिरिया करके भीन गुन वाले यह याद रखना है भीन गुन वाले एक यह अधिक से अधिक पदाथ का निर्मान करता है उससे रसाइनिक अविकिरिया करते हैं हम लोग हम लोग पढ़े थे कि रासाइनिक अवेकिरिया का गुन क्या-क्या था यह यह पढ़े थे तो रासाइनिक अवेकिरिया का पहला गुन में हम लोग क्या पढ़े थे ग्यास की उत्पथी ग्यास की उत्पथी ग्यास की उत्पथी दोसरा में हम लोग क्या पढ़े थे अब छे तिसना में हम लोग क्या पढ़ेते हैं परीदान तराजी में परिपर्तन चौधा हम लोग क्या पढ़ेते हैं और परिपर्तन पांसमा में हम लोग क्या आवास्ता में पड़ी बर्दार पड़ी बर्दार पड़ी बर्दार पड़ी गास के उस पत्ते जो है इसका गूर है तो क्या होता है आवे किरिया होता है तो वह ऐसे रसानी के विक्रिया है जिसमें आवे किरिया के बाद पर्तिफल के रूप में गैस बरात होता है तो उसे हम लुग क्या गहता है तो उसमें पर्दी वर्ढ के रूप में क्या होता है आपशेप याउसे प्राफ होता नियुक्या तुक बहुता है तो बिलियर के अप्शेव करता है तो रूप में पनी पॉत्पति वन घृता है कि तीसरे क्या है रहाँ पडिक टॉटता है जो बिलियर के बाद रंग जो सब्सक्राइब परिवर्तन हो जैसे में इथा कली चुना उस पर पानी डालते थे और वह खौल लेगता था यह नहीं होता था परिवर्तन हो जैसे अब करिया के बाद जो है अवस्ता बदल जाता है यारी थोस में है तो द्रब में हो जाता है तो यह क्या आवस्ता है कर देज्वर्त जो है यह अभी इसमार से चल ला है इसलिए दो पढने के लिए नहीं नहीं होता है यह पांच अवस्ता होता है लेकिन परने के लिए दा जाता है लेकिन बोश आयस्टेन जो है यह अभी इस पर सर से चल दा है इसलिए हम लोग को पढ़ने के लिए नहीं देता है लेकिन ना इते तक तिन ही आवस्ता होता है पड़ात कि तीन होता है ठोस त्रब गैस ठोस क्या होता है ठोस उसका घनत वह जादा होता है ठोस पानी का उससे अब दली घास ने, तो क्या होगा आअवस्ता में? वलिवर्तर हो गया। आप हम लोग पढ़ने वालया है रासाइनिक संभी करणी क्या पढ़ेंगे? रासाइनिक संंभी करणी क्या होता है, हम में जोरे बतल के शीया हो इस तैरे क्या हुआ हूँ कि यह सब पर लेते हैं उसके बाद यह की बार लिखे बाद आएंगे टेंगे कि अब करेंगे क्या होता से हम लोग जानते हैं टेक है तो रसाइने का विक्रिया में क्या होता है पदा भाग लेता है तो रसाइने का विक्रिया में भाग लेने वाला पदा तो जो होता है उसको संकेत बाद सूत्र के साहता से दर्शाते हैं तो रसाइने का विक्रिया में अब करता है तो रसाइने का विक्रिया में भाग लेने वाला पदा तो जोता है उसको संकेत बाद सुत्रों के साहता से दर्शाते हैं इसे का विक्रिया करता है जैसे तो अब करिया हो रहा है अब बनने के बाद क्या बना जल बना तो यह हिंदी में लिखेना काफी मुश्किल हो जाएगा पूरा लेकिन अगर हम हाइड्रोजन का बात करें तो यह क्या है एस्टू लिख सकते हैं यह क्या है है लोग का संकेत है टेकर एस्टू क्या है सुत्र हो गया टेकर एस क्या संकेत है इसका है इस लिए एस्टू लगा दिया तो संकेत सबको आया समझ में रसायनिक सभीकरण क्या होता है तो रसायनिक अब गानोम क्या Ky litigation में भाग लेने मौले है पादार्तों को संकेत हैmän अब गानोम की सहातय सता बडशायनिक सभीकरण पीछे बना पादा चला कया होता है रसायनिक समझरण मोलो गया देखो रासायनेक अभी किरिया में का होता है एक या एक साथ एक पदात भाग लेता है लेता है ना तो रासायनेक अभी किरिया में भाग लेने वला पदार्थों को संकेत एवन सुत्रों की सहाता से दर्साना ही रासायनेक समिक्रण होता है रासाइने करिया में भाग लेने वाला पदातों को संकेत अब शुच्रों के सहाता से जल साना रासाइने भाग होता है जासे स्टू पिलोरेंस आविकरिया किया तो क्या मना अच्छिया आज क्या है हाइड्रोक्लोरिक आपले हां हेड्रोजन का क्या परवाल है क्या इसे लों कर दो अब कीडिया करेंगा तो क्या बनाएगा हाइड्रोक्लोरिक आपले है है यहां hydrochloric, हम लोगो बना दो गो टो LCL बना ॉच्छ तो क्या क्या से वाभी कर्वाय है ה्दोजन और захloret से बना हाँ तो क्या बना है hydrochloric, और इसे हिंदी में लिखेंगे तो क्या लिखेंगे फोगे हैं फिर प्लोरियें फिर लिखेंगे other एख यह काफ़ी जय्दा लंबास हमीर लो झाता ठीक है है फिर नी को लूंदी में लिखते हैं इसको क्या करती है सोट करती है यह अभी यहां हायजान तरहाद सधान कभ़ प्लॉस क्लोरीन का दोन एक प्लॉस के जिन के बाद किरिया के बद क्लोरीन tortwyn कराप्त घेले यह गुल मिला गए है एक लाइन का साअधि बत जाता हम भी जाता तो अब जो काम पांच मिनट में हो ही सकता है उसको हम दो हंटा लागा कि क्यों बरबाद करेंगे अपना समय सभी लोग क्या चाहता है कि समय कम से कम यूज हो आजा बैता से बैता रेजल्ट हो जाए तो इसमें क्या है उसको पौणने में भी थोड़ा हाट लगता है सभी लोग समय कम लगे काई कम लगे इसको इस लिखेंगे तो पेज कम लगे समय कम लगे लिखने में एक यह समरा चेज सबको देखते हुए क्या किया किया सौर्ट कर दिया तो रासाइनिक सभी क्यों निकाला गिया है किसे बोलते है तो रासाइनिक सम criterion क्या हो था है क्यों इस रूप में लिखते हैं ताकि समय कम लगे समय काबCu लगे हमें बहार के सारा छेजसें का बचा इसलिए हम लोग, क्या है बिहारी स्षया भी क्या होता है, जो आरू मोख ठुछ रहता है पैसा कम लगे हैं आप कुछी पह बहुत है काम छले तो बहारी लोग के पेज़ा था आ अर बहार पेली लोग के मुझा था है है अब हैं और यहां पार चलता है यह लिख लेता है यह लीक लिख सके इतना शी जगह बसेद नहीं दिरता था टेका तब यहारी लोग कैसे हैं वे लिख लेगा फिसी की दिन की तो यहां पडिए तो आप भी Sudya कि यह सुचेका है आगया अभी लिखते कैसे हम देखे हम लोग जो कारुक है पता है नहीं पता अभे किर्या में भाग लेता है उसी को अभी कारुक और तो यह से करता है पर्दिफल बनता है तो जो होता है तीर के बाया तरफ यह बाया है यह क्या है तीर के बाया तरफ क्या लिखते है अभी कारण को तीर को तीर के बाया तरफ हम लोग क्या लिखते है अधीर के दाया तरफ क्या लिखते है पर्दिफल तेक है तीर के बाया तरफ क्या लिखते है क्या लिखता है तेर के बाएं तरफ बनता है अभिकारक के बीच में प्लस दिया जाता है अभिकरिया अभिकरिया में भाग लेता है तो उसके बीच में धान चीन दिया जाता है तो मिल's तो अगर है दो पदात बाग ले रहा है तो इसके बीद में डीया जाता है धन चेन गीरीया में और परति ukोड़ते चाहरे परत्क में पर अहूंद्ट हुदаки दान चिन प्लस चिन तो अगर अभिकिरिया में एक से अधिक पराब्त होता है तो उसके बीच में क्या दिया जाता है धान चिन जो है यह बताता है कि अभिकिरिया किस तरफ हो रहा है तरफ है तो हम लोग क्या सबस्ते हैं कि अभिकिरिया करने के बाद यह बना पर दिफ़त पर यह लेकिन अगर इस तरह तरह तो आज आता तो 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 अगर दे दिया जाता है ना तो इसकी बनके यह पराप्त हुआ अगर इसको भीच में अटाएं अब करके यह बन दो पराप्त हो लेगा तो तीर चीन के बाय तरफ क्या चीज को दरच आता है क्या चीज को लिखते हैं अभीकारा पो लिखते हैं तीर के दाय तरफ कर दिख ते रचीन क्या वताता है किरिया किसा में हो रहा है तेरचीन क्या बताता है क्या बताता है अगर दोनों तरफ तीर लगा हुआ है तो हम लोग क्या समझेंगे लोग सभेगे करके यह अभी कार्ट बना आङए। सब्सक्राइब करें तो यहीं हम सब्सक्राइब करें यह बनाएगा फिर यह दोना करें फिर हुआ ही बना लेगा ठीक है आयागी नहीं सब्सक्राइब